अलो फ्रेंट्स वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल तोड़े विल कंटीनिव इन आवर आई पीसी लेक्टर सीरीज आई विल कवर पनिश्मेंट्स तुड़े इन पनिश्मेंट्स यहां पर पांश तरह की पनिश्मेंट्स आयेएंगी और इसका कणिक्षन दो सीयार पीसी में भी चाहेगा आज हम इसको डिटेल में डिसक्स करने वाले हैं तो अगर आपको और क्योरेशी हो रहे हैं कि की जो कौन कौन से सेक्शन dale गांपर को देखने है तो CRBC के lecture में मैंने detail video दे रखा है इसका chapter 3, chapter 2, chapter 3 and chapter 13 का तो आप जाकर के back से देख सकते हैं आज हम discuss करते हैं punishments यहाँ पर हम 5 तरह की punishment के बाद हम बात करेंगे जो पहली punishment है वो related to death sentence related So let me explain here there are mainly 5 kind of punishments punishment so we will discuss about punishment the first one is death second one is life imprisonment third one is imprisonment imprisonment that imprisonment could be a simple imprisonment and rigorous imprisonment and fourth one is fourth one is fourth one is fourth इचरा property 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 जबत कर लेना and and fifth one is and fifth one is fine जुर्माना तो यह तो यह पांच तरह की punishment है पांच तरह की punishment और इनका link जो है वो CRPC में इनका connection मिलेगा CRPC से तो सबसे पहले हम आते हैं death sentence के बाले यह जो section है वो section 53 है section 53 खाली punishment के बारे में बात करता है कि कितने तरीके की punishment है यहां पे हता है so we have discussed like the punishment to which offenders are liable under the provisions of the code are first is death punishment second punishment is imprisonment for life third punishment we can say past तरह की punishment ही हम इसक्स करेंगे यहां पे third यह में है वो एक तरह से हटा दिया गया तो यहां पे first second court false punishment है लेकिन हम ऐसे डारेक्ली करें फिर्स्ट परिश्मेंट नारी जैसे परिश्मेंट के बारे में बात करेंगे तीसरा इंप्रिशनमेंट है यह पांस तरह की परिश्मेंट है जो हमें यहां पर डिसकस करनी है अगर आप CRPC में जाएंगे तो मैंने पहले ही बता रखा है कि जो चैप्टर्स है इसमें CRPC का चैप्टर टू है जहां पर क्रिमिनल कोर्ट्स के बारे में दे रखा है अगर आप पिर करने जा रहे हैं या पिर कर रहे हैं तो आपको कौर्ट्स का आइड़िया होना बहुत ज्याद़ ज़रूरी है कि कौन कौन सी कुर्द्स होते हैं और यह आपको देखने के लिए अगर आपने अभी तक को प्रैक्टिस नहीं किया या प्रैक्रिस टार्ट नहीं किया तो आपको कापी जादा एक रेफरेंस मिलेगा है यहां से चैप्टर 2 से जिसमें क्रिमिनल कोड की डिटेल्ड डिसक्शन कर रखा और मैंने इसका अलग वीडियो बना रहा का मैंने यह दीर से चैप्टर 2, 3 और 13 इसका एक पूरा बंच यह चैप्टर हमें CRPC में एक साथ पढ़ना चाहिए तो इसमें IPC की लिंकिंग या CRPC से यहां पर चैप्टर 2 में क्रिमिनल कोड के बारें बताए गया है चैप्टर 3 में जो चैप्टर 2 में सेक्शन हैं वो सेक्शन हैं तुमारे सेक्शन 6 से लेके 25 ए तक हमारे CRPC जो चैप्टर 2 है उसमें सेक्शन जो हैं वो 6 से लेके 25 ए तक सेक्शन हैं CRPC में चैप्टर दो चैप्टर तीन और चैप्टर थाटीन अगर आपने अभी तब नहीं पढ़े हैं तो आप हमारा पुराना लेक्टर से जी देख सकते हैं उसमें मैंने कवर कर रखा डिटेल्स में ये तीन ओ चैप्टर चैप्टर दो जो है वो क्रिमिनल कोर्स है कौन कौन सी क्रिमिनल कोर्स होती है उनके बारे में मैंने डिटेल्स बता रखा है चैप्टर दो और इसमें सेक्शन है छे से लेके पच्चिस एक ताथ चैप्टर तीन जो है तुमारा वह तुम्हारा power of code के बारे मबात करता है किस code के पास कितनी सजा देने की power है वह power of code जो है वह चप्टर 3 में दे रखा है power of code के बारे है और जिसमें section 26 से लेके 35 तक और फिर आता है तुम्हारा chapter 13 chapter 13 की जो रेंज है वह है 177 से लेके 189 जो चप्टर 13 है उसकी रेंज है 177 से लेके 189 ये बताता है छेतरा दिकार jurisdiction के बारे कि किसी court ने कोई matter सुन लिया और सुनने के बाद उसको कमिट केस को केस को सुन करने के बाद उसने कर दिया और उसने टपीर लगई कि सब ये इस मामले में तो फला जो पर है उसको तो जूरिस्डिक्शन था ही नहीं तो जूरिस्डिक्शन अगर कोट के पास नहीं है तो वो कि उस matter को वो नहीं सुन सकता है उसको कमिट ना किया और उसके पास इस्पेशल पावरों से सुनने की ठीक है तो CRPC में जो रेंज है वो बहुत matter करती है क्रिमिनल कोट की यहां पर मैं कुछ क्रिमिनल कोट की रेंज जिस आपको बताऊंगा मैंने मताँ चेप्टर तो 6 से लेके 25 से लेके 25 वे CRPC इसमें जो है में में सक्षिन जो मैं अगर डिटेल में जाना है तो आप हमारे पुराने वीडियो में जाहिए और देखिए में सक्षिन जो है जाए जुडिशियल मजिस्ट्रेट हो रिट्रो कुलेटर में स्टेट है वो सेक्ष्ट्रेट में जो रखा है एक्जी क्यूटिव में स्टेट है वो section 20 में दे रखा है session code है section 9 assistant session code है section 10 public prosecutor है section 24 assistant public prosecutor है section 25 एक वाल मेरे साथ repeat किजिए judicial magistrate court section 11 metropolitan magistrate section 16 executive magistrate section 20 session court session 9 assistant session court session 10 public prosecutor section 24 assistant public prosecutor section 25 यह जो है तुमारे 6 से लेके 25 तक यह सारे sections जो है तुमारे यहां पर जो criminal courts है उसके बारे बताते हैं कौन सी criminal court के पास कौन सी criminal court का कैसे उसका establishment होगा और किस criminal court के बारे में किस section में define किया गया judicial magistrate court जो है section 11 में मिलेगा metropolitan magistrate 16 में मिलेगा executive magistrate section 20 में session court section 9 में assistant session court section 10 में public prosecutor section 24 में assistant public prosecutor section 25 में कई बार काफी इतने सारे sections हैं इनको मैंने बहुत ही प्यार से बहुत अच्छे से segregate करके बताया है कई बार जो है छोटी छोटी tricks काम आ जाती है मैंने अपने पुराने CRPC के lecture में यह सारी इन sections को कैसे एक साथ memorize कर सकते हैं तो अगर आप चाहते हैं आप interested है तो आप जा सकते हैं हमारे CRPC के lecture में और इसमें इसको cover कर सकते हैं CRPC के lecture में जाकर देखिए तो यहां पर उसमें आपको समझ में आएगा तो यहां पर देखिए कि यह जो sections है इस यह chapter 2 है chapter 3 जो power of code section 26 से लेके 35 तक chapter 4 इसी तरह से superior officer की power के बारे में superior officer को access करना उसके बारे मता रखाया CRPC में range याद करना बहुत जरूरी है अगर आप exam के point आवी से देख रहे हैं कि कई बार ऐसा है होता है कि section आपको याद नहीं आते हैं इसलिए range याद करना बहुत important है must है तो इसलिए मैं time time के अपने अपने lecture में ranges recall कराता रहता हूं और आप लोगों को की duty बनती है अगर आपने ranges नहीं याद किये तो आप प्लीज इन ranges को अच्छे से याद कर लिए क्योंकि CRPC या IPC इसमें range बहुत important है chapter 4 chapter 4 में दे रखा है superior officer को assist करना CRPC पे चेप्टर फे होगा है to assist superior officer यह भी मैंने इसका भी lecture CRPC का दे रखा है मेरे पुराने वीडियो में आप जा करके देख सकते हैं यहाँ पर जो public की duty है कि public जो है public की duty के बारे में बता रखा है कि public कब किसी अपरादी को पकड़ के police को support कर सकती है तो इसके बारे में public की duty इसके बारे में बता रखा है और 36 section में 37 से लेकर 40 sections है उसमें duties बता रखी कि आपकी duty है कि अगर police है या कोई न्याइक प्रसासन की प्रसासनी ग्यक्ति आपसे कोई मदद मांग रहा है तो आपको उसकी मदद करनी चाहिए उनको आप अगर उनको एक तरह से असिस्ट करना चाहिए और अगर वहां पर अगर आप उनको असिस्ट नहीं करोगे अगर पॉलिक आफिसर या पॉलिस ऑफिसर वह आपकी help की जरूँद है कोई पॉलिस ऑफिसर को assistance करना हो तो वहां पर आपको जितनी जितना असिस्टेंश सही है पॉलिस ऑफिसर को वह एसिस्ट करना पड़ेगा और अगर ऐसा नहीं करते हो तो आफेंस बनता है कि जल्देटी हम sections recall करेंगे ताकि हम IPC में आगे बढ़ सके चैप्टर 5 CRPC का उसमें आरेस्ट के प्रावदान है आरेस्ट के प्रावदान दिए गए हैं चैप्टर 5 में अगर आपको देखता हूं तो आप जाकर देख सकते हमारे अरेस्ट के बाद ही हमारा जो आता है बेल का concept आता है जैसे कोई arrest होगा उसके बाद ही ना बेल आएगा ठीक है तो बेल जो है वह कहीं ना कहीं अरेस्ट से लिंक है तो अरेस्ट की linking जो है वह बेल से है ठीक है एंसी अंटीशिपेटरी बेल को छोड़ करके अरेस्ट की linking जो है अरेस्ट के बाद जो है बेल का प्रावदा ना था तो बेल जो है वह हमारे section बेल के कहां से रिफाइंड है 436 से लेके 450 तर जहां जिसकी linking जैसे बैट रही है उसको वैसे ही आप प्रपेर की लिए चल्दी से हम यहाँ पे sections recall कर लेते हैं सारे इसके बाद हमारा chapter 5 है अरेस्ट का CRPC में CRPC हमारा chapter 6 जो है वो है तुमारा परसन की appearance को court में compile कराना process to compile the appearance process to compile the appearance CRPC जो है बहुत procedure है तरह कर दिया हुआ है easily easy procedure है तो इसमें जो है कितने तरीके हो सकते हैं process to compile the appearance बता रखे हैं तो यह एक तो सकता है समन ठीक है अगर non-cognizable offense है दो तरीके को offense होते हैं cognizable non-cognizable offense तो non-cognizable offense है तो ज्यादा तर उसमें समन ही बेजी आती है warrant जो है हमेशा cognizable offense के case में warrant जिए जाएगा अगर सबसे पहले बेज जाएगी समन से नहीं माना तो warrant बेजा जाएगा arrest warrant बेजा सकता है proclamation उससे भी नहीं माना तो फिर क्या होगा proclamation उद्गोसडा कर दी जाएगी बहोड़ा साबित कर दिया जाएगा जगए जगे परचेट सब जाएगे भईया इसको पकड़के लाओ अब भाई खुमारा proclamation हो गया जगती हो आज में सुझेगार इसकी बदनामी हो गई अब तो surrender कर देना चाहिए लेकिन कई सारे डीट होते हैं नहीं surrender करते हैं तो फिर उसमें क्या होगा फिर आदे दिया जाएगा attachment का इसकी संपत्ति को attach कर दिया जाए जैसे अब बैंक लूट लूट के बहुत लोग भाग रहे हैं तो इनके खिलाब proclamation जारी की जा चुकी है attachment की proceeding चल रही है इसके बाद होता है इसमें भी दिमाग लगा जाते हैं अपने आपको दिवालिया घुसित कर देते हैं अपने नाम पर बच रखते नहीं है थीक है ठीक है तो सबसे पहले वह समन के बाद वारंट वारंट गद de proclamation request अठई अटेशमेंट और वारंट इन लिव औफ addition to स्वेन सटिक है q üzer sachत आ इसमें गत्याल है ठीक हैffee चेप्टर स्थ है जो process to cakes e एक बड़ प्रॉसेस एक प्रॉसेस है, फिर क्लीय के लिए फिर चेप्टर साथ आ जाते है, जातै है rudba. घृट्शेम क्लीय और प्रॉसेस किस यृटार्फिर्फ पर्डफिन उफ तिंग्स vaporी कलो कलो के लिए इसमें समन का प्रोसीजर दे रखा है सच वारेंट है और उनके क्या क्या रेमेडीज है समन क्या क्या सर्च वारेंट एंड क्रस्पांडिंग रेमेडीज ठीक है जल जल लिए रिकॉल किए मिरे साथ मैं किश्ucharist रांट सेवन के बाद कौन सब् Congratulations दाएगा चप्टर 8 एड पिसी का चैप्टर के लीग इस है सब्याद करों अफर्द है BACK जो जो कि बहुत से कंपर यूंठ है सी क जो अगर कर लाग वोगийन सी छोड़ी का कि है इसमें दो तरीके की हो सकती सिक्योरिटी एक सिक्योरिटी मतलब यह कि ऐसा कोई अपराद हो सकता है महलब दो गुटों में संगर चला है और दोनों आपस में ऐसा लग रहा है कि बवाल कर सकते हैं तो उनको preventive security ले करके magistrate जो है वो preventive security ले करके chapter 8 के अंतरगत उसकुन दोनों को इक तरह से छोड़ सकता है post stage में security क्या हो जाएगी बवाल हो चुका है ठीक है यहनी कि अपराद की सजा का निर्धारण करना during the committal of offense ठीक है committal of offense में क्या हो गया during committal of offense offense commit हो चुका है तब security तो preventive measures हो सकते है pre stage हो सकती security की post stage लेके 124 तक इसके sections है chapter 8 security chapter 9 maintenance का section maintenance का section 125 से लेके 128 से की रेंज इसके बाद है chapter 10 chapter 10 बहुत maintenance of public public order and tranquility यहाँ पे अल्लाफुल assembly वाले matters आते हैं public order and tranquility लोग प्रसांती बनाए रखने वाले हैं ठीक है तो यहाँ पर इसकी रेंज जो है 129 से लेके 148 तक है chapter 10 129 से लेकर के 120 148 तक है इसकी रेंज है यहाँ पर एक धारा आती है और कारे पालिका क्योंकी यहाँ एक्जीक्यूुट्व मजिस्टेट की होती है निकिस सरकार के होती है तो वहाँ पर सरकार क्या करती है अपरात करोपने के लिए पर 18144 लगा देती तो यहां 12144 के नियमों का पालन करना होता है नहीं पालन करते हैं तो क्रिमिनल कोर्ट में दो तरीके की पावर दे रखते हैं अद क्रिवेंटिव पावर कहलती है प्रिवेंटिव पावर सबसे पहले हम यूज करते हैं तो प्रसाशन ए चप्टर 10 प॑लिस का पौलिस का था प्रिवेंटिव एक्शनी और अच्छनी डा पुलिस जिसका पुलिस जो है यह जो है section 149 से लेकर के 153 तक है FIR होगी या फिर इसमें FIR होगी या complaint के case आई तो complaint से पहले basic CRPC picture में नहीं आती है तो ठीक है या तो FIR होगी और या तो यहाँ पर क्या होगी complaint यहां पर फिर chapter 12 है पुलिस की power आती है पुलिस ऑफिशल की power किसी है investigation की अब क्या होगा investigation होगा 154 से लेके 176 तक अगर आप अपनी day to day लाइफ में देखेंगे कि यह सारी चीजें आपको या किसी movie में देख लिए तो यह सारी sequence में चीजें चलते हैं इसलिए इसमें CRPC पूरी sequence में है इसलिए इसको basic easy है बहुत sections इसको remind करना लेकिन आपको बार बार इसी तरह से जिस तरह से मैं section revise करा रहा हूं इसी तरह से आपको बार बार section revise करने होंगे चेप्टर 13 मैंने का था चेप्टर 2 चेप्टर 3 और चेप्टर 13 यह एक साथ पढ़ने वाले section है चेप्टर 2 मैंने बताया था चेप्टर 3 पावर आफ दा court and jurisdiction and chapter 2 चेप्टर 25 ठीक है यह section जो है आपको कई बार इस बार नहीं कई बार अच्छे से तयार करने पड़ेंगे ठीक है तो चेप्टर 2 है तुम्हारा चेप्टर 25 क्रिमिनल कोर्स के बारे बताया गया था इसमें एक बार फिर से मेरी वाइस करा देता हूं क्रिमिनल कोर्स के बारे में बताया गया था चेप्टर 3 जो है तुम्हारा वो पावर आफ कोर्ट के बारे में किस कोर्ट के पास क्या पावर है पावर आफ कोर्ट के बारे में दिया गया था चेप्टर 3 में जिसमें सेक्शन आईए 26 से लेके 35 तक और इसको चेप्टर 13 है एक्स्क्राइब लिए उसको सबस्ट कर सकते हैं अब जैसे डेसन्टेंश के हम बात कर रहे हैं तो यह दिया गया है पावर पड़ में तो डेस सैंटेंश किसका काम है डेस सिंटेंश कौन सी कौर्ट दे सकती है सेशन कोड separate यहां फिर हॉर्ठ Gesprे सकती है है यह सब की संदी तो इसको हाइग नहीं पड़ेगी परम्यसन हाइग की पर सेशन कोड लिख संदी सकता है कौन सा कॉड कितनी सेंटेंज दे सकता है, यह हमारा chapter 3 में define कर रखा है, section 26 से लेके 35 तक, तो आप लोग अभी ये वीडियो पॉस्ट करके, मेरा पुराना वीडियो जा है, chapter 3, power of quotes मैंने define कर रखा है, वो जाके देख सकते हैं, अगर आप चाहते हैं, तो उसमें मैंने अच्छे से power of quotes के बारे में explain कर रखा ह अब हम कहां पर चल लेते हैं, हम थे यहां पर chapter 10 हमने cover कर लिया था, chapter 11 कि रिम मैं आप रिकॉल करा था, 12 कि रिकॉल करा ली थी, मैंने power of police to investigate, police के पास investigation, सबसे पहले F.I.R. हो भी complaint है, F.I.R. हुई chapter 11, chapter 12 में police की power आगी investigation की, chapter 13 jurisdiction है, उसके पास आधिकार है, कि देनियन सुन कोई भी proceeding initiate, condition, condition लगाई गई है, before initiation of proceeding, condition before initiation of proceeding, proceeding start करने से पहले, प्रक्रिया सुरू करने से पहले सरते हैं, प्रक्रिया सुरू करने से पहले सरते हैं, प्रक्रिया सुरू करने से पहले सरते हैं, जो 190 से लेके, 199, condition pre request is before the initiation, आप प्रोसीडिंग कौन सी कंडिशन हैं कोई भी प्रोसीडिंग करने से पहले जो भी कंडिशन के रिखिस्ट होती है उसके बारे जिए रखा है चप्टर 14 में 190 से लेके 199 फिर चप्टर 15 आता है तुमारा चप्टर 15 में यह बहुत इंप्रटन सेक्षिन 200 से लेकर के 203 चप् 15 है यहाँ पर दो कंप्टे का केस है कंप्प्लेण तूमजिस्ट्ड एक दो मैंने बताया था त्छेप्टर 15 कंप्प्लेंट तव त्स्ट्रीप मैंने बताया था कि दो नहीं पर क्या होगा ोस्रा तरीक gonna करेंक कि यहपिए प्लॉवक रघांपर चैनल का कि यहां पर साथ कि यहां पर देखिए दो तरह कि एक इंट्रीकेशन और इसको इसका 11 के बाद चेप्टर 15 में कम्प्लेंट और अब यहां पर सेम हो जाएगी सेम हो जाएगी यानि कि चेप्टर 16 से चेप्टर 16 में यानि कि 11 में एफाई आर हो गई या फिर चेप्टर 15 की कम्प्लेंट और यहां से फिर या कम्प्लेंट होने के पाद आप प्रोसीडिंग कमेंस्मेंट होगी कमेंस्मेंट आप प्रोसीडिंग चेप्टर 14 दिहान रखना कर्षासे अहां से लेकर के दो सो दस्तत कर्वाही प्रोसीडिंग के जाएगी इस्यूस कर दोसो दस सबसे पहला क्या होगा अगर करेशी जूश्रू-प्रोसेस Issue of Process Process issue करना Process को issue करना क्या process issue किया जाएगा अगर समन है तो सामने वाली party हो समन जारी किया जाए और नई तो warrant है तो फिर warrant execute कराया जाए तो यह है issue of process जिसको 204 में defined किया गया कि प्रक्रिया को सुरू करना या प्रक्रिया को जारी रखना प्रक्रिया को जारी रखने का इनिशियल इस्टेप सीवडी नंबर एक समन समन या वारंट इशू आप प्रोसेस दोसो चार दोसो चार से लेगे 210 कमेंस्मेंट आप प्रोसेडिंग कमेंस्मेंट आप प्रोसेडिंग प्रक्रिया को सुरू करन यहां तक समझना आहा है अब समन है या समन भेज बेज दिया गया वारण्ट जारी कर दिया गया सामने वाली पार्टी अपने ऊपर लगे जितने वी चार्जेज हैं उसको explain करेगी किसमें चेप्टर 17 में चेप्टर 17 में जो चार्जेज लगे हैं सामने वाली पार्टी के उपर चार्ज लगाए जाएंगे दो सो ग्यारा से ले करके 224 तक के section है बड़े प्यारे प्यारे से इन्हें आप लोग charges जो charges लगी हैं सामने वाली party के उपर charge लगाए जाएंगे और उसके उपर जो charge लगाएगे court उस पर अब trial सुरू करेगा chapter 17 charges है charge framing से लेकर trial एक charge framing यानि कि trial का एक हिस्सा है यानि कि trial जो है court cognizance लेने के बाद की जो प्रक्रिया है court जब मामले का संग्यान ले लेता है तो उसके बाद की प्रक्रिया है चाहे वह evidence की court चाहे वह evidence को सुन रहा हूँ चाहे court वह evidence को सुन रहा हूँ देखो यह राइटिंग जो है इस पर मत जाओ मैं जो बोल ला हूँ उस पर जाओ क्योंकि यहीं important है मेरी राइटिंग अच्छे खराब से आपको कोई लेना देना नहीं होना चाहिए क्योंकि जो आप लिखोगे वहाँ पे तो आप अपनी राइटिंग में लिखोगे ठीक है कि अगर समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे सकते हैं कि साथ मुझे यहां पे समझने नहीं आ आप ट्राइल जो है ठीक है 211 से लेके 224 में चार्ज फ्रेमिंग हो गई है चप्टर सत्रा चप्टर सत्रा भी यह सारे चप्टर लाइन से बिल्कुल इक्डम सीरियल वाइज होगे पुर पोलिस ने फाइयार करी चप्टर ग्यारा नहीं तो चप्टर मजिस्टेट को कंप्ल सब्सक्राइब आप चार्ज लगा जाएगा चार्ज फ्रेमिंग का चैप्टर सत्रा चार्ज फ्रेमिंग दस बार लिग देता हूं आप बिल्कुल रटलों से सब्सक्राइब नहीं करने चार्ज लेकर बिल्कुल बिल्कुल और चार्ज बना उसे बिल्कुल याद होना चाहिए सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब कर दो सब्सक्राइब होने के बाद अब आता है रखेल चप्टर है है और फिर अब यहां पर चप्टर एटीन में जो है वहाएगा अब त्राइल कौंग सब्सक्राइब कर दो तीन रहे सकती है यह बेसिक रखेल्प चप्टर बारे में दे रखा है कौंग से कमिल पेडिये को विल्कुल अच्छे से पता होना चाहिए कि क्रीमिनल प्रक्रेंट करो तो कि प्रक्टिस करें पता ओना कि का पूर तो किस पूर्ट में जाना है कि 5 खुंडिंग में में जाना तो किस पूर्ट होट कौन सा है सजा प्रेशन कुर्ट है, मेट्रो कॉलितिं काम है, ठिक है तो यह सारे बी कौ्ट है, शिजन क्या है, पावर умकूर कोको में सजा दे सकता है, इसके बगरी मेचे कार है, पावर इस के स्वरेंबों चयांग को स्ड़ आशिक्शन says यहां पर चलेगी चार्ज प्रेमिंगे बाद 211 विद्कटर्श कशा उज़ मजिस्टेट को से कृफल किस माभिले सकता है यह स्वर्य को इंपॉर्टेंट है त्राइल थोड़ा अच्छी राइटिंग मना देता हूं ठीक है त्राइल वैसे इसकी जोगत नहीं चेप्टर केटीन कि 225 से लेकर के 237 तक चेप्टर 18 यहां पर सेशन को ट्राइल लेगा अब यहां पर सेशन को ट्राइल लेगा दूसरा आ जाता है अब मझिस्ट्रेट कोड जो ट्राइल लेगा तो अलग अलग हिसाब से की वारंट का केश है तो वारंट के के समें जो ट्राइल चलेगी वह चेप्टर 19 जिसकी रेंद है 238 से ले करके 250 तक इस warrant के case में क्या है कि warrant दो तरीके से होगा एक तो police report है police report police जो report फाइल करती है उसके अंधार पर और दूसरा है other than police report तक है तो वारंट भी दो तरीके दोगा पुलिस रिपोर्ट और अधर देन पुलिस रिपोर्ट चेप्टर नैंटीन दो सुर्थे सिटेंगे दो सब पचास इसके बाद है समन समन केस ठीक है समन केस चेप्टर 20 से ले करके 259 तक जो पहली बार पढ़ रहा है वो ध्यान दें कोई कोई सर के उपर से नहीं जाना चाहिए यह देंज मैं बता रहा हूं और रिकॉल करो अच्छे से ठीक है नहीं पहली बार पढ़ रहा हूं तो भी जैंज अच्छे से देख प्रोसीजर तो जहीत है कोई रॉकेट साइन्स हमें बताया जा रही है यहां पर ठीक है कि यहां पे समन है चेप्टर 20 251 से ले के 259 और सकुर समन के जो ट्राइल चलेगी विद हो चलेगी 260 से ले टर के 250 क कि एक इसके बात जो जुर लोगी तो तो कि यह जजमेंट सिद्धा जजमेंट तो जजमेंट राइटिंग का एक इंपोर्टेंट हिस्सा देखो यह चार्ज फ्रेमिंग को ठीक है चार्ज फ्रेमिंग के लिए सबसे पहले चार्ज अगर अगर तभी फ्रेम कर पाऊगे जब आपने आई पीसी अच्छे से पढ़ रखी है तो तभी तो पते लेगा इसके उपर क्या चार्ज फ्रेमिंग बहुत इंपोर्टेंट है आपके लिए और चार्ज फ्रेमिंग अगर आप तभी कर पाऊगे जब आपको आई पीसी अच्छे से याद होगी यानि कि सबसे पहले यह है कि एक्चुल पले जो तुमारा है कि समन केस हैं जो समन केस में जो इस्टू का इस्टू प्रॉसेस इस्टू करता है दो तरीके से 204 से लेके 210 में रखा है और ट्राइल में भी समन और वारंट दो जगए इस्टू होता है एक तो प्रॉसेस इस्टू किया जाता है 204 से लेके 210 में ठीक है और दूसरा ट्राइल में भी समन और वारंट इस्टू होता है ठीक है पोलिस को कोई लेना देना नहीं है कि मामला समन है या मामल वारंट है इस नाइटि झाल पर्सेंट रॉल क्राइम के मामलों में आलता है ठीक है तो ओफेंस है अगर अधार सोय तो या तो यह तो यह भरर्र dit सोग ए इस ओप रहे या फिर संगय ब्मरेशन ग्राद रहे 14 अधिक ब्रास कि यह वह पर जोड़ं और बारंड केस, प्रंसमांद संगी है, यह माँना असंगी है, रहरा जमानती है, लिए गहर जमानती है, बाद जो compoundable है या non compoundable है, यह सब छीजे जो है यह आपस में link है, ऐसे बारंट यह समर्सव जारी होता है तो पुलिस को उसकी तामिल करानी पड़ती है, कोर्ट ने जब समन या वारंट जारी कर दिया, तो पुलिस का काम है कि उस समन या वारंट को एक्जिक्यूट कराना, उसकी तामिल कराना, कोर्ट ने कोश भी जारी किया, समन जारी कर रहा है, या कोर्ट वारंट जारी कर रहा है, तो पुलिस क्या क होगा इसके नाम पर आता है तो पुलिस की ड्यूटी बन जाती है कि वह उसको कैसे तामिएगा कूर्ट इसको गाइड करती है लिट्राइल के मामले में अगर दूधी ठीख नहीं वही तो इसका मतलब यह कि आप ने बोल डिया आर्टिकल 21 सम्विधान में हमारा आर्टिकल 21 तरह उसका लंदन हुआ है यहां पर पुलिस के पास बहुत सारी पावर आजाती है पुलिस के पास पावर होती है काफी सारी इन्वेस्टिगेशन वगहरा की पावर पुलिस के पास होती है लेकिन जो non-cognizable मामले हैं, non-cognizable मामले हैं, तो non-cognizable मामलों में ये जो है, कभी FIR नहीं होती है, हमेशा complain होती है, ठीक है, तो non-cognizable में magistrate, magistrate जो है, उसके order करवाना पड़ता है, अगर उसकी investigation करनी है, inquiry करनी होती है, ठीक है, तो non-cognizable वाले matter में, जो पुलिस है, उसके पास direct permission नहीं होती है, उसको great petition दायर होगी, तब जाके पुलिस उसको investigate करेगी, ठीक है, तो मैंने बताया कि ये ranges है, आपको बहुत अच्छे से recall करनी पड़ेगी, बहुत अच्छे से आपको recall रहनी चाहिए, ठीक है, तो अब हम अपने वापस जो हम बत टीक है, तो अब हम आते हैं, section 53 जो मैंने बताया था, death sentences के बारे में, और sentences के बारे में, total टीन तरी की sentence हमने 5 तरी की sentence दिसके हैं यहाँ पर, एक तो होगी तो होगी death sentence, दूसरी होगी imprisonment for life, तीसरी होगी तुमारी imprisonment, वो simple imprisonment हो सकती है, rigorous imprisonment हो सकती है, चोछी होगी for future property और पांची होगी fine, ठीक है, अब यहाँ पर, section 53A, section 53A जो है, वो construction of reference to transportation, यहाँ पर जो एक question मनता है परी का, transportation of life, ठीक है, subject to the provisions of subsection 2 and subsection 3, any reference to transportation of life in any other law for the time being in force, in any instrument or order having effect by virtue of any such law or any enactment repealed, shall be constructed as reference to the imprisonment for life, means, यहाँ पर जो transportation of life है, इसका मतलब है, imprisonment for life, जो भी यह, इसके repeal होने से पहले जो भी था, वो अब क्या है, transportation of life, इसका मतलब हो गया है, यहाँ पर imprisonment for life, so, यहाँ पर एक चीज यह हमें देखनी पड़ेगी, कि जो transportation of life है, section 53, यह बहुत प्री में question पूछा जाता है, इसके थोड़ा समझ हान दे रहा हूँ, इसके, transportation of life, यहाँ पर transportation of life, जोग, section 1 है, इसका मतलब, be constructed as life imprisonment, imprisonment of life, transportation of life shall be constructed as imprisonment of life, जो सेकेंड सब्सक्राइब कह रहा है कि जो अमेंडमेंट है, अमेंडमेंट 26th of 1955 जो इस IPC जो है, IPC 1860 से पहले जो एक्ट था उसमें जो अमेंडमेंट गुए है, 1955 का उसमें जो ट्रांस्पोटेशन पर लाइव था, 26th amendment में ट्रांस्पोटेशन पर लाइव इसको सब्सक्राइब किया गया, ठीक है, या अमेंडमेंट 26th of 1955, IMPRISONMENT पर लाइव वर सब्सक्राइब पर लाइव वर सब्सक्राइब पर लाइव, इस अफेंडर रेट इसमें पर लाइव, इसमें पर लाइव वही पर लाइव, इसमें पर लाइव, इसमें पर लाइव वर सब्सक्राइब पर लाइव, इसमें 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 पर लाइव, ठीक है और ट्रांस्पोर्टेशन वर्ड को ओमिटेट कर दिया जागा जो ट्रांस्पोर्टेशन वर्ड है इसको ओमिट कर दिया जागा तो आज हम इतने ही सेक्शन पढ़ते हैं सेक्शन 53 और 53A और मैंने CRPC की बहुत अच्छे से समझा रखी है अब आपके उपर है आप इसको कितने अच्छे से प्रिपेर करते हैं और किस तरह से अपढ़ाई करते हैं तो थैंक्स वर वाचिंग अस